Hello friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA Tricky Classes। तो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए कंप्यूटर के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, क्लास को अपनी मिल के शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले। दोस्तों, आशा करते हैं आज की क्लास को आप लोग सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे, अपने क्लास में 500 प्लस लाइव स्टूडेंट्स भी लेके आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को फ्रेंड्स शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को क्लास में कम से कम कम से कम 350 प्लस आपको लाइव लेके आना है। ओके फ्रेंड्स, सब लोग क्लास को अपने लाइव लाइक करें और क्लास को शेयर ज़रूर करें। चलिए तो फ्रेंड्स, आपका पहला प्रश्न है कि TCP/IP में कितनी परतें होती हैं, बताएं। How many layers are there in TCP/IP? Options हैं आपके 2, 4, 5 या 7। इनमें से बताएं कि फ्रेंड्स TCP/IP इसमें कितनी लेयर्स होती हैं। तो TCP/IP में 4 लेयर होती हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड। कितनी होती है? तो TCP/IP में 4 लेयर होती है। कौन कौन सी वो 4 लेयर होती है, भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहली होती है हमारी एप्लीकेशन, दूसरी होती है ट्रांसपोर्ट, तीसरी होती है इंटरनेट और चौथी होती है नेटवर्क एक्सेस। ठीक है, तो 4 लेयर होती हैं, application layer, transport layer, internet layer and network access layer. ठीक है, अब हम बात करते हैं TCP/IP की। तो TCP/IP का फुल फॉर्म क्या होता है? ठीक है, जो TCP का फुल फॉर्म होता है ये होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। ठीक है, और जो IP का फुल फॉर्म होता है ये होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। ठीक है, तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे। ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड आया हुआ है वो बिल्कुल सही आंसर है। चलिए तो फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है कि GUI आधारित प्रचालन तंत्र निम्नलिखित में से क्या है? Which of the following is a GUI based circulation system? यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए। ठीक है, चलिए बताएं <clears throat> कि GUI आधारित प्रचालन तंत्र क्या है? MS DOS, MS Windows, Unix, इनमें से सभी। कमेंट करें फ्रेंड्स फटाफट से।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number first, M S DOS, sorry M S Windows. ठीक है, तो एम एस विंडोज एक जी यू आई आधारित प्रचालन तंत्र है। ठीक है, अब जी यू आई का फुल फॉर्म क्या होता है तो याद रखेंगे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। क्या होता है? जी यू आई का full form graphical user interface, ये जी यू आई का फुल फॉर्म होता है। एम एस डॉस का क्या होता है? देखिए डॉस का होता है disk operating system, M S का होता है माइक्रोसॉफ्ट। ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम ये एम एस डॉस का होता है फुल फॉर्म। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि डोमेन नाम को आईपी पते में परिवर्तित करना। सॉरी, आपका क्वेश्चन पढ़ना था। प्रश्न है आपका फ्रेंड्स डीएनएस का कार्य क्या है, कमेंट करें। डीएनएस का कार्य क्या है, what is the function of DNS. तो डीएनएस का फुल फॉर्म क्या होता है पहले जान लेते हैं। तो डोमेन नेम सिस्टमिंग, डोमेन नेम सिस्टम डीएनएस का कार्य होता है। ठीक है, अब बताएं कि डीएनएस का कार्य होता क्या है। ऑप्शन है आपके, डोमेन नाम को आईपी पते में परिवर्तित करना, आईपी पते को डोमेन नेम में परिवर्तित करना, डोमेन नेम को ईमेल पते में परिवर्तित करना, ईमेल पते को डोमेन नेम में परिवर्तित करना। कमेंट करें डीएनएस का फुल फॉर्म क्या होता है, सॉरी डीएनएस का कार्य क्या होता है। तो डोमेन नेम को, डोमेन नाम को आईपी पते में परिवर्तित करना, converting domain name to IP address. ठीक है, तो यही होता है डीएनएस का कार्य। डीएनएस का full form name, domain name systeming, domain name system. Okay, so ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न, एमएस वर्ड का प्रयोग मूलतः निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? पता है MS Word is basically used for which of the following. Option है आपके डेटाबेस सृजित करने में, डेटाबेस का विश्लेषण करने में, विभिन्न प्रलेख यानी कि डॉक्यूमेंट तैयार करने में, या स्लाइड तैयार करने में। कमेंट करें।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, विभिन्न प्रलेख तैयार करने में। ओके, तो इस क्वेश्चन में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है वो सही आंसर है। तो विभिन्न प्रलेख तैयार करने में यानी कि डॉक्यूमेंट्स को तैयार करने में हम किसका यूज़ करते हैं, तो एम एस वर्ड का, ठीक है, वर्ड या इसके अलावा स्लाइड तैयार करने में किसका यूज़ किया जाता है, पी पावर पॉइंट का, ठीक है। चलिए छोड़िए, तो पावर पॉइंट का यूज़ किसमें करते हैं, स्लाइड्स को तैयार करने में, ठीक है। इसके अलावा जो है ये एम एस वर्ड और पावर पॉइंट, ओके, तो ये सब किस पैकेज में आते हैं, तो ये सभी एम एस ऑफिस के पैकेज में आते हैं। ओके, सो ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वेब पेज पर डाटा एंट्री निम्नलिखित के प्रयोग से की जाती है। Data entry on a web page can be done using the following. पता है वेब पेज पर डेटा एंट्री किसके प्रयोग से की जाती है? ऑप्शन है कि फॉर्म्स, टेबल्स, लिस्ट या इमेज। बताएँ कि वेब पेज पर डेटा एंट्री किसके प्रयोग से की जाती है, कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड टेबल्स, ठीक है, तो वेब पेज पर डेटा एंट्री हम टेबल्स के प्रयोग से करते हैं। Okay, option second is the right answer of this question. अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि एफटीपी का प्रयोग निम्नलिखित के लिए किया जाता है। एफटीपी इज यूज्ड फॉर, यानी कि एफटीपी का प्रयोग हम किस लिए करते हैं बताएँ। आपके ऑप्शंस हैं वेब पर सूचना का प्रेषण, स्वरों के बीच ईमेल संदेशों को भेजना, एक कंप्यूटर से अन्य पर डेटा को अपलोड या डाउनलोड करना, या युक्ति द्वारा निवेदन करना और सर्वर से आईपी प्राप्त करना। बताएँ एफटीपी का यूज़ हम किस लिए करते हैं।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आप ऑप्शन थर्ड चुने हुए हैं तो ये सही आंसर है आपका, यानी कि एक कंप्यूटर से अन्य पर डेटा को अपलोड या डाउनलोड करना। ठीक है, इसमें एफ टी पी का यूज़ करते हैं। अब एफ टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। क्या होता है एफ टी पी का? File transfer protocol. ओके, तो ये एफ टी पी का फुल फॉर्म होता है। तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए डियर फ्रेंड्स, अब हम ले चलते हैं आपको इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, चुंबकीय संचयन तंत्र यानी कि मैग्नेटिक स्टोरेज सिस्टम, ठीक है, की किस्म निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? हाँ, which of the following is not a type of magnetic storage system. आपके ऑप्शन है floppy disk, compact disk, hard disk, चुंबकीय टेप। कमेंट करें इनमें से कौन सी जो है चुंबकीय संचयन जो संयंत्र की एक किस्म नहीं है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option second, compact disk. Okay, किसकी? तो कॉम्पैक्ट डिस्क की नहीं है। ऑप्शन सेकंड अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर अपने, तो ये बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, compact disk is the right answer. इसके अलावा फ्रेंड्स देखिए, जो कॉम्पैक्ट डिस्क में क्वेश्चन आता है कि कॉम्पैक्ट डिस्क का डेटा रीड करने में किन का यूज़ करते हैं, तो इनमें लेज़र लाइट्स का यूज़ करते हैं। किनका? लेज़र लाइट या लेज़र किरणों का इनमें यूज़ करते हैं। ठीक है, लेज़र किरणों का, लाइट का नहीं, लेज़र किरणों का यूज़, यूज़ करते हैं सीडी का डेटा रीड करने के लिए। Okay, option second is the right answer. चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एस एम टी पी द्वारा प्रयुक्त पोर्ट है। The port used by S M T P is. तो एस एम टी पी द्वारा कितने पोर्ट्स का यूज़ किया जाता है? इक्कीस, बाईस, तेईस, पच्चीस। इस क्वेश्चन को फ्रेंड्स आप लोग अपने होमवर्क में बताएंगे। ओके, इसका आंसर आप लोग अपने होमवर्क में देंगे। डिस्कस किया क्वेश्चन है, आपको एस एम टी पी द्वारा प्रयुक्त पोर्ट बताना है कौन सा है। ठीक है, आपको पता है एस एम टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ठीक है, simple mail transfer protocol S M T P का फुल फॉर्म होता है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा एस एम टी पी का प्रयोग किस में किया जाता है, तो मेल भेजने या मेल को प्राप्त करने में। ओके, चलिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि नेट पर किसी संसाधन का पता लगाना पता कहलाता है। The address of a resource on net is called. तो नेट पर किसी संसाधन का पता जो एड्रेस होता है उसको क्या बोलते हैं? आपके ऑप्शन है I S P, H T T P, U R L, W W W. चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा third, U R L. U R L का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या होता है? Uniform resource locator. इसके अलावा एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? Hyper text transfer protocol. I S P का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet service provider. और डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है? World wide web. ओके, चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स की प्रोग्राम जो एच टी एम एल फाइल और पृष्ठों को सर्व करता है कहलाता है। The program that serve H T M L files and page is called. तो वेब पता, वेब पृष्ठ, वेब सर्वर या होम पेज। तो फाइल और पृष्ठों को जो सर्व करता है जो प्रोग्राम, इसको हम क्या बोलते हैं? तो वो प्रोग्राम जो एच टी एम एल फाइल और पृष्ठों को सर्व करता है इसको हम बोलते हैं वेब पेज। ठीक है, तो इसको हम वेब पेज बोलते हैं। क्लियर? तो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड आया हुआ है वो बिल्कुल सही आंसर है आपका। क्या बोलते हैं इसको? तो इसको वेब पेज बोलते हैं। ओके, चलिए डियर फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, तालिका की पंक्ति क्या कहलाती है? What is the row in a table called? तो रिकॉर्ड, फील्ड, टेबल या संबंध। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, बताएं कि तालिका की पंक्ति क्या कहलाती है। तालिका की पंक्ति कहलाती है रिकॉर्ड। ठीक है, तो फ्रेंड्स तालिका की पंक्ति को क्या बोलते हैं? इसको रिकॉर्ड बोलते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर अपने, तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका, रिकॉर्ड कहते हैं तालिका की पंक्ति को। ओके, चलिए अब हम ले चलते हैं फ्रेंड्स आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी इनपुट युक्ति है? Which of the following is an input device? Options हैं प्रिंटर, माउस, सीपीयू, मॉनिटर। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड, माउस। देखिए अगर देखा जाए तो माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस होती है, ठीक है, लेकिन ये इससे पॉइंटिंग का ऑप्शन नहीं है और ये इनपुट देने का कार्य करता है। देखिए जो भी डिवाइसेस के द्वारा हम कंप्यूटर को इनपुट या कमांड दे सकते हैं वो सभी हमारी इनपुट डिवाइसेस होती हैं। जैसे माउस के द्वारा कमांड देते हैं, ठीक है, कि क्या ओपन करना है क्या क्लोज करना है। इसके अलावा कीबोर्ड के द्वारा हम कमांड देते हैं कि क्या टाइप करना है क्या इरेज करना है, है ना। तो ये सभी हमारी इनपुट डिवाइसेस होती हैं। बाकी प्रिंटर हो गया, सीपीयू हो गया, मॉनिटर हो गया, ये सभी हमारी आउटपुट डिवाइसेस हैं। ओके, आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं? तो आउटपुट डिवाइसेस वे डिवाइसेस होती हैं जिनके द्वारा कंप्यूटर से हमको कुछ मिलता है। जैसे कि मॉनिटर पे क्या है, सब कुछ शो होता है, आउट करता है कि सिस्टम पे क्या हो रहा है, है ना। इस टाइप की जो डिवाइसेस होती हैं ये हमारी आउटपुट डिवाइसेस होती हैं। ओके, चलिए अगला प्रश्न है कि कैश मेमोरी का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके बीच डाटा अंतरित ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है? The cache memory is use to transfer data between processor और इनपुट डिवाइस, मेन मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी, प्रोसेसर और आउटपुट डिवाइसेस, मेन मेमोरी और प्रोसेसर। बताएँ कि कैश मेमोरी का प्रयोग किसके बीच डेटा को अंतरित यानी कि ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है, बताएँ। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा option number second. Okay, main memory and secondary memory. Okay, चलिए सॉरी ऑप्शन नंबर फोर, मेन मेमोरी और प्रोसेसर। ठीक है फ्रेंड्स, मेन मेमोरी और प्रोसेसर के बीच डेटा को ट्रांसफर करने के लिए करते हैं कैश मेमोरी का यूज। ओके, ऑप्शन फोर जिनका आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रचालन तंत्र में कई प्रयोक्ता एक समय में एक साथ कार्य कर सकते हैं? Very easy question. Which of the following can have multiple users working simultaneously in the operating system? तो किस प्रकार के प्रचालन तंत्र में कई प्रयोक्ता एक समय में एक साथ कार्य कर सकते हैं? आपके ऑप्शंस हैं मल्टी प्रोसेस प्रचालन तंत्र, मल्टी यूजर प्रचालन तंत्र, मल्टीटास्किंग प्रचालन तंत्र या इनमें से कोई नहीं। तो आपको ऑप्शन नंबर मल्टी यूजर वाला और मल्टीटास्किंग ये कंफ्यूज करेंगे। चलिए बताइए फ्रेंड्स फटाफट से कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा friends option second, multi user operating system. ठीक है, तो मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम ये होता है, मल्टी यूजर प्रचालन तंत्र। ठीक है, मल्टीटास्किंग में क्या होता है? मल्टीटास्किंग में एक के साथ एक यूजर जो होता है वो एक के साथ अनेक कार्य कर सकता है, इसको बोलते हैं मल्टीटास्किंग। यानी कि देखिए एक यूजर अलग यानी कि अनेक कार्य जब करता है इसको मल्टीटास्किंग बोलते हैं, और जब एक कार्य या विभिन्न कार्य अनेक यूजर्स करते हैं तो इसको मल्टी यूजर बोलते हैं। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे तेज मेमोरी है? Which of the following is the fastest memory? Option है आपके primary memory, secondary memory, cache memory या एक्सटर्नल मेमोरी। बताएं कि कौन सी सबसे तेज मेमोरी है। चलिए ऑप्शन थर्ड कैश मेमोरी। तो फ्रेंड देखिए जो कैश मेमोरी होती है वो सबसे तेज मेमोरी मानी गई है। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस प्रचाल किसका प्रयोग सर्वर और नेटवर्किंग डिजाइन सॉरी नेटवर्किंग डिवाइसेस को रिमोट एक्सेस देने के लिए किया जाता है? Very good question. Which of the following is used to provide remote access to the server and networking devices? Options है आपके H T T P, F T P, telnet या एस एम टी पी। तो किसका प्रयोग सर्वर और नेटवर्किंग डिवाइसेस को रिमोट एक्सेस देने के लिए किया जाता है, बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, टेलनेट। ठीक है, क्या होता है टेलनेट का, इसको शायद मैंने कल भी पढ़ाया था आपको, टेलनेट होता है वो। चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, आउटपुट डिवाइस निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? Which of the following is not an output device? तो प्रिंटर, प्लॉटर, स्कैनर या स्पीकर। तो अभी हमने आपको इनपुट डिवाइस के बारे में बताया था, ठीक है, अगर आपने उसको ध्यान से सुना होगा तो आप लोग आउटपुट डिवाइस का आंसर तुरंत कर लेंगे। बताएं कि आउटपुट डिवाइस का उदाहरण इनमें से कौन सा है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड। एक सेकेंड, आउटपुट डिवाइस है प्रिंटर हमारा सर नहीं है, पूछा गया सही है, स्कैनर नहीं है, मुझे अच्छा लगा था है। ठीक है, तो आउटपुट डिवाइस कौन सा? स्कैनर। स्कैनर हमारा इनपुट डिवाइस है, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को स्कैनर में स्कैन करते हैं तो कंप्यूटर को इनपुट देता है कि इस टाइप का प्रतिबिंब या इस टाइप की इमेज बनाई जाए स्क्रीन पे, तो इट मीन्स कि इनपुट देता है, तो ये इनपुट डिवाइस है। बाकी प्रिंटर, प्लॉटर, स्पीकर, ठीक है, ये सभी हमारे क्या हैं, आउटपुट डिवाइसेस हैं। क्लियर? तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है वो सही आंसर है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी डिवाइस बृहत्तर फॉर्मेट ड्राइंग जैसे ग्राफ और निर्माण ड्राइंग में समर्थ होती है? Which of the following device is capable of producing large format drawing such as graphs and construction drawings? Options हैं आपके laser printer, flat bed printer, inkjet printer या डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। कमेंट करें। चलिए, तो इसमें पूछा गया कि कि, किस प्रकार की डिवाइसेस का प्रयोग फॉर्मेट ड्राइंग जैसे ग्राफ और ग्राफ निर्माण और ड्राइंग बनाने में करते हैं। ये होते हैं हमारे फ्लैट बेड प्रिंटर्स। ठीक, तो प्रिंटर्स के टाइप है, प्रिंटर की किस्में हैं, और इसमें जो फ्लैट बेड प्रिंटर्स होते हैं इनका प्रयोग हम जो बड़े-बड़े ड्राइंग होते हैं इनका यूज़ करते हैं। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न friends, application layer OSI model की कौन सी परत है? मतलब application layer is in which is which layer of the OSI model. तो एक तीन चार सात जो ओ एस ओ एस आई परत होती है, तो कौन सी परत होती है?
चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सातवीं लेयर। कौन सी ऐसी सेवेंथ लेयर होती है। Option four is the right answer of this question. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है आपका, कंप्यूटर सिस्टम के कार्य करने के लिए कौन सा प्रोग्राम अनिवार्य है? Which program is, is essential for the working of a computer system? बताएं कि कंप्यूटर सिस्टम के कार्य करने के लिए कौन सा प्रोग्राम अनिवार्य होता है। ऑप्शन है आपके operating system, system software, MS Word या एम एस एक्सेल। कमेंट करें। चलिए, तो कंप्यूटर सिस्टम के कार्य करने के लिए फ्रेंड्स ऑपरेटिंग सिस्टम जरूरी होता है। अगर ओएस ही नहीं है, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है तो सिस्टम ऑन ही नहीं होगा, ठीक है, ऑन होगा लेकिन उसके उसको शो नहीं करेगा, ठीक है। तो सिस्टम का को कार्य करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी होता है। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। अच्छा, इसमें आपको सेकंड ऑप्शन में दिख रहा होगा सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर तो इस सिस्टम सॉफ्टवेयर का एक प्रकार होता है। अब दो अन्य कौन से प्रकार होते हैं सॉफ्टवेयर के? एक तो हो गया सिस्टम सॉफ्टवेयर, दो और कौन कौन से होते हैं? देखिए, दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तीसरा होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ओके, चलिए, option first is the right answer of this question. Okay friends, चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है आपका कि कंप्यूटर का कौन सा भाग इसका मस्तिष्क कहलाता है? Which part of the computer call its brain? Options हैं आपके कीबोर्ड, मेमोरी, सीपीयू या मॉनिटर। आसान क्वेश्चन है, बताएं कंप्यूटर का कौन सा भाग इसका मस्तिष्क कहलाता है। चलिए, बहुत आसान क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, सीपीयू। सीपीयू को क्या बोलते हैं फुल फॉर्म में? केंद्र, इंग्लिश में बोलते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई, ठीक है। तो सीपीयू का फुल फॉर्म होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको ये तो पता है कि कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको बोलते हैं? सीपीयू को। हमको आप ये बताइए, अच्छा क्वेश्चन है, कंप्यूटर की आंख किसको बोलते हैं? आई ऑफ द कंप्यूटर. बताएं कंप्यूटर की आंख किसको बोलते हैं? तो कंप्यूटर की आंख बोलते हैं स्कैनर को, ठीक है, स्कैनर को कंप्यूटर की आंख कहा जाता है। ओके, चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न।
फ्रेंड्स अगला प्रश्न है आपका कि नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता लगाना कहलाता है। Locating computer on a network is called URL, IP address, host या डोमेन नेम, डोमेन नेम। बताएं कि नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता लगाना क्या कहलाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन फोर, ठीक है, डोमेन नेम। याद रखेंगे नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता लगाना, ये डोमेन नेम के नाम से जानते हैं इसको। ऑप्शन फोर अगर आपने चुना हुआ है इस क्वेश्चन का आंसर तो बिल्कुल सही आंसर है। Domain name is the right answer of this question. Okay, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि सी में उपलब्ध कुल कीवर्ड की संख्या कितनी है? What is the total number of keywords available in C? तो चौबीस, अट्ठाईस, बत्तीस या छत्तीस। बताएं कि सी में उपलब्ध कीवर्ड्स की कुल संख्या कितनी होती है, कमेंट करें। तो फ्रेंड्स चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड, बत्तीस। ठीक है, सी क्या है? सी एक लैंग्वेज है, सी, सी प्लस प्लस, जावा, ठीक है, ये सभी क्या है, ये सभी लैंग्वेजेस होती हैं। इसमें जो है कीवर्ड्स की संख्या कितनी होती है, थर्टी टू होती है। सो ऑप्शन थर्ड अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर अपने तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? Which organisation developed the ultimate super computer developed in India? तो भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? ऑप्शन है आपके I I T Kanpur, C DAC, A M B या इनमें से कोई नहीं। बताएं कि सी डैक जो है इसको किसने विकसित किया था, सॉरी सुपर कंप्यूटर जो इसको को किसने विकसित किया था। तो ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, कई कई एग्जाम से पूछा गया है, तो फटाफट से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा friends option second, C DAC. ठीक है, तो भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर जो है इसको सी डैक कंपनी द्वारा विकसित किया गया था। Very important question. अच्छा, अगर आपसे पूछ ले कि भारत में विकसित पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था, ध्यान से सुन लीजिए, अगर पहले पूछे पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था तो ये था परम एट थाउजेंड।
ठीक है, अगर पूछे भारत में विकसित पहला कंप्यूटर कौन सा था? सिद्धार्थ। ओके, तो इन कुछ इन चीज़ों को आप याद रखेंगे। तो अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? What is a bug in the program? तो स्टेटमेंट, फाइल, वायरस या एरर। बताएँ किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन फोर, एरर। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? त्रुटि। ठीक है, देखिए अगर कोई भी प्रोग्राम है, अगर उसमें कुछ भी खामियां आ गई हैं, कुछ भी उसमें प्रॉब्लम्स आ गई हैं, तो ठीक से वर्क नहीं कर रहा है या रिजल्ट जो है वो गलत दे रहा है, तो इट मीन्स कि उसमें जो है कोई प्रॉब्लम है और इन्हीं प्रॉब्लम्स को हम बग बोलते हैं। ठीक है, इन्हीं एरर्स को हम बग के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन फोर आया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है। इसके अलावा वायरस क्या होता है? देखिए वायरस एक जो है कृत्रिम रूप से बनाया गया एक प्रकार का प्रोग्राम होता है जो कि हमारे कंप्यूटर में फाइल्स को नष्ट कर देता है। ठीक है, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फोर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। और इसकी हानियों से बचने के लिए वायरस की हम अपने सिस्टम में एंटीवायरस का यूज़ करते हैं। Clear? So option four is the right answer of this question. अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है विंडोज एक्सप्लोरर खोलने को खोलने के लिए कौन सी शॉर्ट की है? What is the shortcut key to open Windows Explorer? Option है आपके window key plus E, window key plus W, window key plus O या कंट्रोल प्लस ओ। बताएँ कि विंडोज एक्सप्लोरर को खोलने के लिए कौन सी शॉर्ट की का यूज करते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number first, Windows key plus E. ठीक, तो विंडो प्लस ई ये जो शॉर्ट की होती है ये विंडोज एक्सप्लोरर को खोलने की शॉर्ट की होती है। ओके, ऑप्शन फर्स्ट जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ओके, इसके अलावा कंट्रोल ओ किसकी शॉर्ट की होती है? कि प्रोग्राम्स को ओपन करने की शॉर्ट की होती है। ठीक है, कंट्रोल ओ। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जिनका आंसर आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर उनका है। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न फ्रेंड्स, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का मालिक कौन है? Who owns the Windows operating system? Intel, IBM, Apple या माइक्रोसॉफ्ट? बताएँ कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का मालिक कौन है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन 4, माइक्रोसॉफ्ट। ओके, तो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का मा-, मालिक कौन है? माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? तो ये बिल गेट्स हैं। ओके, ऑप्शन 4 अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न, यदि आपका कंप्यूटर अपने आप ही रिबूट हो जाता है तो इसका कारण हो सकता है। Good, your computer reboots on its own then this could be reason. तो अगर आपका कंप्यूटर अपने आप ही रिबूट हो रहा है तो इसका कारण क्या हो सकता है? वायरस, कम मेमोरी, दोनों, ये इंटरनेट कनेक्शन। बताएँ। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option first, virus. Okay, reboot यानी कि अपने आप ऑफ हो रहा है और अपने आप ही ऑन हो रहा है, ठीक है, तो इसका कारण आपका जो है वायरस हो सकता है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो अगर आपका कंप्यूटर अपने आप रिबूट होता है तो इसका कारण वायरस हो जा होता है। Okay, option first is the right answer of this question. Clear friends? चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक एमएस ऑफिस पैकेज प्रोग्राम के अंतर्गत नहीं आता है? Which one of the following does not come under MS Office package program? Option हैं आपके MS Word, MS Excel, MS PowerPoint या नोटपैड। इनमें से बताएं कि कौन सा एक एमएस ऑफिस पैकेज प्रोग्राम के अंतर्गत नहीं आता है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा आंसर, नोटपैड। ठीक है, M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, ठीक है, M S DOS, M S Outlook, M S OneNote, ठीक है, ये सभी जो है हमारे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज के प्रोग्राम के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, नोटपैड नहीं आता है। ठीक है, नोटपैड हो गया, पेंट हो गया, ये सब नहीं आता है। क्लियर? तो अगर आप ऑप्शन फोर चुन रहे हैं इस क्वेश्चन के लिए अपना आंसर, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, कंप्यूटर के दो मुख्य भाग हैं। The computer has two main parts, बताएं। तो मॉनिटर, सीपीयू, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर या मदरबोर्ड, बताएं कि कंप्यूटर के मुख्य दो भाग, दो भाग कौन से हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो कंप्यूटर के दो मुख्य भाग कौन कौन से हैं? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, ये दो मेन पार्ट होते हैं। ठीक है, इसके अलावा ये दोनों जो है एक दूसरे के पूरक होते हैं। ओके, क्योंकि हार्डवेयर के बिना सॉफ्टवेयर को यूज़ नहीं कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर के बिना हार्डवेयर का कोई काम नहीं है। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, भौतिक रूप से मेमोरी कितने प्रकार होते हैं? How many types of memory are there in physics? तो एक, दो, तीन या चार। वेरी इजी क्वेश्चन। पता है कि मेमोरी कितने प्रकार की होती है? देखिए मेमोरी हमारी दो प्रकार की होती है। ठीक है, कौन कौन सी? एक हमारी प्राइमरी मेमोरी, ठीक है, दूसरी हमारी सेकेंडरी मेमोरी। ठीक है, तो प्राइमरी और सेकेंडरी दो मेमोरी होती है। प्राइमरी मेमोरी में कौन कौन सी मेमोरी आती है? तो रैम और रोम। रैम और रोम ये हमारी प्राइमरी मेमोरी है। बाकी हार्ड डिस्क, पेन ड्राइव, ठीक है, मैग्नेटिक टेप, सीडी, डीवीडी, ये सभी हमारी सेकेंडरी मेमोरी में आती हैं। क्लियर? तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आप चुनना है इस क्वेश्चन का, वो सही आंसर है। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, किसी कंप्यूटर सिस्टम और उपयोगकर्ता के बीच संपर्क स्थापित करने को कहा जाता है। The communication between a computer system and a user is called. बताएं कि किसी कंप्यूटर सिस्टम और उपयोगकर्ता के बीच संपर्क स्थापित करने को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है आपके user help, user connectivity, user interface, इनमें से कोई नहीं। पता है कि कंप्यूटर सिस्टम और उपयोगकर्ता के बीच संपर्क स्थापित करने को क्या कहा जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, यूजर इंटरफेस। ओके, क्या बोलते हैं, तो इसको यूजर इंटरफेस कहते हैं। चलिए देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, कोई अंक या अक्षर बेस लाइन से ऊपर और छोटा होता है तो उसे निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? If a number और letter is smaller and higher than the base line it is called which of the following. Option है आपके आउटलाइन, सुपरस्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, इनमें से कोई नहीं। बताएं कि अगर कोई अंक जो है बेस लाइन से ऊपर या नीचे होता है, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं? समझिए, देखिए अगर कोई अक्षर मान लो आपका ये लिखा हुआ है, जैसे यही लिखा हुआ है आउटलाइन, सही लिखा हुआ है। अगर कोई अक्षर पूछ रहा है ऊपर ऐसे लिखा हो या ऐसे लिखा हो तो उसको क्या बोलेंगे बोलेंगे जैसे मान लो एच टू ओ लिखा है तो एच टू ओ वाटर का फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब ये जो टू कहाँ लिखा है, नीचे लिखा हुआ है। अगर नॉर्मली टू को लिखा जाए तो इस प्रकार से लिखा जाएगा, है ना। तो इसको क्या बोलते हैं, तो समझिए ध्यान से, अगर जो है अक्षर ऊपर लिखा है, मान लो एच, जैसे कौन सा ऊपर जाएगा, जैसे मान लो एच लिखा है, एच टू ओ, अब टू नीचे लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये अगर नीचे लिखा हुआ है तो ये हमारा हो जाएगा सब स्क्रिप्ट, ठीक है। और एच टू ओ अगर ये ऊपर लिखा है, यानी कि ओ टू इस प्रकार से लिखा है, ठीक है, ओ टू लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये हमारा जो अगर ऊपर लिखा है तो ये हमारा हो जाएगा सुपर स्क्रिप्ट। आगे समझ में, अगर बेस लाइन से ऊपर लिखा है तो सुपर स्क्रिप्ट और बेस लाइन से नीचे लिखा है तो सब स्क्रिप्ट। इस पे पूछा गया बेस लाइन से ऊपर और छोटा होता है, ठीक है, तो छोटे होते हैं, ठीक है, और बेस लाइन से ऊपर होते हैं तो ये हमारे हो जाएंगे सुपर स्क्रिप्ट। ओके, चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगला प्रश्न।
फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, एक्सेल में कौन सा क्षेत्र राशियों और सूत्रों की प्रविष्टि की अनुमति देता है? Which field is in Excel allows the entry of quantities and formulas? Title bar, menu bar, formula one या स्टैंडर्ड टूल बार। बताएं कि एक्सेल में कौन सा क्षेत्र राशियों और सूत्रों की प्रविष्टि की अनुमति देता है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number third, formula one. ठीक है, जो फार्मूला वन होता है ये ऐसा क्षेत्र होता है जो कि राशियों और सूत्रों की प्रविष्टि की अनुमति देता है। इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, फार्मूला बार होता है या फार्मूला वन कहते हैं। ओके, टाइटल बार क्या होता है? तो टाइटल बार ऊपर एक पट्टी होती है, जैसे मतलब आपका ये वाला है, इसके ऊपर ये हल्की सी पट्टी होगी ये इस टाइप में। ठीक है, इसी में आपको लेफ्ट साइड में प्रोग्राम का नाम लिखा होता है और राइट साइड में मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और कट बटन होते हैं। ये होता है टाइटल बार। दूसरा आता है हमारा स्टेटस बार, तो ये नीचे होता है इस टाइप से। ठीक है, ये जो है इस टाइप से नीचे होता है। ठीक है, इसमें आपको साइड में विंडोज़ बटन होती है। ठीक है, और जितने भी हम टास्क कर रहे होते हैं, टास्क में क्या होता है? टास्क में होता है कार्य। ओके, जितने भी हम कार्य कर रहे होते हैं वो उनके जो आइकन्स होते हैं, उनके जो चित्र होते हैं आइकन, ये हमको यहाँ पे शो होते रहते हैं। और एक लास्ट में जैसे ये, ये जो आपकी जगह बच रही है ये वाली, ये इतनी एरिया को, ठीक, इतनी एरिया को हम बोलते हैं नोटिफिकेशन एरिया। क्या बोलते हैं, छोड़िए, ये हमारा मान लो टास्क बार है, नीचे होता है, इसको हम यहाँ बना रहे हैं। ठीक है, ये टास्क बार है, इधर स्टार्ट बटन होती है, यहाँ पे उसके आइकन्स दिखते हैं। और जो इतनी एरिया होती है, ध्यान से पढ़ लीजिए, इतनी जो एरिया होती है ये वाली छोटी सी, इसको हम बोलते हैं नोटिफिकेशन एरिया। अब इसको नोटिफिकेशन एरिया क्यों बोलेंगे? क्योंकि यहाँ पे हमारा सिस्टम के बारे में हमको सूचनाएं मिलती हैं। जैसे अगर कोई भी अपडेट आती है तो वहीं पे मिलती है। जैसे विंडोज़ में अपडेट आ जाए, हमारे जो है सिस्टम में नेट कनेक्ट है कि नहीं कनेक्ट है, उसके जो नेटवर्क्स हैं वो यहीं दिखते हैं। ठीक है, इसके अलावा डेट और टाइम ही दिखता है। ठीक है, नोटिफाई करता है कि डेट कितना हुआ, टाइम कितना हुआ है। ठीक है, इसके अलावा अगर आपका लैपटॉप है तो उसकी बैटरी यहीं पे दिखती है कि इसमें सिस्टम में हमारी बैटरी कितनी है। ओके, तो ये सब क्या होता है, ये सब नोटिफिकेशन ही तो है। नोटिफिकेशन को क्या बोलते हैं, सूचना। तो ये सब सूचना ही तो देता है हमको, इसीलिए ये इसको हम बोलते हैं नोटिफिकेशन एरिया। आगे समझ में? अब एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से बनेगा, इसी टास्क बार से पूछेगा, पूछेगा आपसे कि सिस्टम में या कंप्यूटर में नोटिफिकेशन एरिया किस साइड में होती है, ये नोटिफिकेशन एरिया सिस्टम में कहाँ होता है, तो ये टास्क बार में राइट साइड पे होता है, नीचे। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि माउस, ट्रैक बॉल और जॉयस्टिक निम्नलिखित में से किसके उदाहरण हैं? Mouse, track ball and joysticks are the examples of. पता है माउस, ट्रैक बॉल और जॉयस्टिक किसके उदाहरण हैं? ऑप्शन हैं आपके point device, pen input device, data connection device या मल्टीमीडिया डिवाइस। कमेंट करें। चलिए, तो माउस हो गया, ट्रैक बॉल हो गया, जॉयस्टिक हो गया। मैंने आपको बताया था ना कि ये सभी पॉइंटिंग डिवाइस होते हैं, ठीक है, क्योंकि जब हमारा कर्सर होता है इसको क्या बोलते हैं, इसको पॉइंटर तो बोलते हैं। अब चूंकि इसी को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, तो इसीलिए इसको हम पॉइंटिंग डिवाइस कहते हैं। अगर पॉइंटिंग डिवाइस आपके ऑप्शन में नहीं दिया गया है तब क्या करेंगे, तब ये हमारा हो जाता है इनपुट, इनपुट डिवाइस, ठीक है। अगर पॉइंटिंग ऑप्शन में नहीं है तो ये हमारा इनपुट डिवाइस हो जाएगा। ओके, चलिए माय डियर फ्रेंड्स, चलिए ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के आपको अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न, यदि आपने, यदि आप अपने पीसी की कार्य क्षमता को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको निम्नलिखित में से क्या अपग्रेड करना होगा? Good question, very easy question. If you want, if you, if your PC, if you want to improve your PC performance then what should you change और अपग्रेड? ऑप्शंस हैं आपके monitor, sorry CPU, monitor, keyboard या इनमें से कोई नहीं। तो अगर आप अपने पीसी की क्षमता को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको अपने सीपीयू को अपग्रेड करना होगा, ठीक है। सीपीयू में मेन क्या होता है, देखिए सीपीयू में मेन होते हैं प्रोसेसर, ओके, प्रोसेसर मेन होते हैं। अगर आपका प्रोसेसर एएमडी लगा हुआ है, डुअल कोर इस टाइप की, AMD dual core I three, I five, I nine, ठीक है, ये सभी प्रोसेसर के नेम हैं। तो अगर जो लगा होगा, ठीक है, वही हिसाब से काम करेगा। क्लियर। तो अगर आपको अपने सिस्टम की इम्प्रूवमेंट को बढ़ाना है तो आपको सीपीयू अपग्रेड करना होगा। अगर विजिबिलिटी को मेंटेन करना है, विजिबिलिटी को बढ़ाना है, तब आपको मॉनिटर को चेंज या अपग्रेड करना होगा। और अगर आपको टाइपिंग पे अपग्रेडेशन लाना है तो आप कीबोर्ड चेंज करेंगे। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, कंट्रोल शिफ्ट और आल्ट कहलाते हैं एडजस्टमेंट की, फंक्शन की, मॉडिफायर की या अल्फा न्यूमेरिक की। बताएं कि कंट्रोल शिफ्ट और आल्ट इनको क्या बोलते हैं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड, मॉडिफायर की। ठीक है, तो कंट्रोल, शिफ्ट और अल्ट, इनको क्या बोलते हैं? इनको मॉडिफायर की बोलते हैं। ठीक है, अब मॉडिफायर की क्या होती हैं? तो आप लोग वर्ड सुने होंगे मॉडिफाई, सुने कहते हैं ना, बाइक को मॉडिफाई करा लो, कार को मॉडिफाई करवा हमने करवाया, इस टाइप से का होता है। तो मॉडिफाई मतलब क्या होता है? मॉडिफाई का मतलब होता है चेंज। ठीक है, तो जिन भी कीज़ के माध्यम से आप अपने डॉक्यूमेंट में कुछ भी चेंजेस लाते हैं वो हमारी मॉडिफायर कीज़ होती हैं। अब कंट्रोल की का यूज़ क्या होगा? अगर आपको अलग-अलग टाइप्स, अलग-अलग जगहों के या आपको ऑड, ऑड नंबर से आइकन्स को सिलेक्ट करना है तो क्या करेंगे? कंट्रोल शिफ्ट कंट्रोल का यूज़ करेंगे। और जितनी भी शॉर्ट की का हम प्रयोग करते हैं वो कंट्रोल की के माध्यम से ही करते हैं। ठीक है, अब अगर शॉर्ट की का यूज़ करेंगे तो कुछ चेंजेस आएंगे, इसीलिए इसको रखा गया है। शिफ्ट की का यूज़ क्या करते हैं? अगर हमको मान लो एक अक्षर बड़ा लिखना है, ठीक है, अपना नाम लिख रहे हैं, शिवम लिख रहे हैं, ठीक है, हमको एस कैपिटल में लिखना है, बाकी सब स्मॉल में लिख रहे हैं, तो हम क्या करेंगे? शिफ्ट की का यूज़ करेंगे। ठीक है, जब शिफ्ट की को दबाएंगे, एस लिखेंगे तो एस हमारा कैपिटल लिखेगा। ओके, इसके अलावा ऊपर के अक्षरों को लिखने के लिए हम शिफ्ट की का यूज़ करते हैं। ठीक है, अल्ट की का यूज़ क्या होता है? ठीक है, जैसे अल्ट प्लस एफ फोर, ठीक है, करते हैं ना alt plus F four. Okay, तो अल्ट इसमें, इसके अलावा टाइपिंग, जब हिंदी टाइपिंग करते हैं तो उसमें alt, alt zero, one five two इस टाइप की वर्ड्स का यूज़ करते हैं, तो इसमें हिंदी के फॉन्ट्स लिखते हैं। It means जो भी कीज़ चेंजेस लाती हैं वो सभी हमारी मॉडिफायर कीज़ होती हैं। क्लियर? तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में से त्रुटियों को हटाना क्या कहलाता है? What is the removal of errors in computer software called? तो इंटरप्रिंटिंग, ट्रांसलेटिंग, डिबगिंग या कंपाइलिंग। बताएं कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में से त्रुटियों को हटाना क्या कहलाता है। चलिए, त्रुटियों को हटाना कहलाता है डिबगिंग। ओके ओके फ्रेंड्स, त्रुटियों को हटाना ये कहलाता है डिबगिंग। इसके अलावा जो त्रुटियों को हटाता है उसको बोलते हैं डिबगर। तो क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में कि डिबगर क्या होता है, कि कंप्यूटर भाषा में डिबगर क्या होता है। ठीक है, तो डिब मीन्स क्या होता है, डिब मीन्स क्या होता है, त्रुटि, ई आर यानी कि हटाने वाला। ठीक है, जहाँ भी ई आर लगता है वो उसका क्या हो जाता है, करने वाला हो जाता है। जैसे कि वर्क, वर्क मीन्स क्या होता है, कार्य, वर्कर लग गया, क्या हो गया, कार्य करने वाला। इसी प्रकार से डिब मीन्स त्रुटि और डिबगर मीन्स हटाने वाला। ओके, तो इसको डिबगर को क्या बोलते हैं, त्रुटियों को हटाने वाला। तो फ्रेंड्स आशा करेंगे जो क्लास है आपको काफ़ी अच्छी लग रही होगी। हम पूरा अपना पूरा बेस्ट दे रहे हैं आपको समझाने के लिए। ओके, तो मेहनत को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, और अगर आप सफल करना चाहते हैं तो क्लास को शेयर कर दीजिए।
ठीक है, सब लोग क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का हम फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि एम एस वर्ड में सिलेक्ट किए गए शब्दों को सबस्क्रिप्ट करने के लिए शॉर्ट की है। The shortcut key to subscript the select word in M S Word is control plus equal, control plus minus, control plus shift plus equal या control plus shift plus minus. बताएँ कि सबस्क्रिप्ट की शॉर्ट की क्या होती है। तो सबस्क्रिप्ट सुपरस्क्रिप्ट मैंने भी आपको बताया कि अगर टेक्स्ट के ऊपर लिखना है और छोटा सा लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये क्या होता है, ये हमारा सुपर स्क्रिप्ट होता है, टेक्स्ट के ऊपर लिख, लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे टेन की पावर माइनस नाइन लिखा, ऐसे लिखा होता है इस टाइप से, तो ये क्या होता है, छोटा लिखा होता है ना, टेन की पावर माइनस नाइन, टेन की पावर जितना भी लिखा हो, ठीक है, छोटा होता है, इसको बोलते हैं सुपर स्क्रिप्ट। अब सुपर से आप ऊपर याद कर लीजिए, तो ऊपर होता है इसलिए सुपर हो गया, ओके, ऐसे भी याद कर सकते हैं। दूसरा हमारा जो जैसे एच टू ओ लिखा हुआ है, H two S O four लिखा हुआ है, अभी देखो टू और फोर नीचे होते हैं और छोटे लिखे होते हैं, तो इनको हम बोलते हैं सबस्क्रिप्ट। ओके, चलिए तो इसकी जो सबस्क्रिप्ट की शॉर्ट की होती है, ओके, सबस्क्रिप्ट की, तो ये होती है कंट्रोल प्लस इक्वल, क्लियर, और control plus minus superscript की होती है। Option first is the right answer of this question. अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर है? Which of the following is a presentation graphic software? तो Windows, M S PowerPoint, M S Excel या एम एस वर्ड। बताएँ कि कौन सा एक प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर है, कमेंट करें। तो फ्रेंड्स जहां भी आपको प्रेजेंटेशन से संबंधित वर्ड मिल जाए वहां पे आप आंखें बंद करके एम एस पावर पॉइंट को टिक कर दीजिए, क्योंकि M S PowerPoint point is an is a presentation program. तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, क्या होता है, तो ये एक पावर पॉइंट प्रोग्राम होता है, सॉरी प्रेजेंटेशन एक पावर पॉइंट एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम होता है। ओके, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगला प्रश्न, किसी प्रिंटर का रेजोल्यूशन निम्नलिखित में से किस में मापा जाता है? The resolution of a printer is measured, तो मेगाबिट्स, हर्ट्ज, डॉट्स प्रति इंच या इंच। पता है कि किसी प्रिंटर का रेजोल्यूशन किस में मापते हैं?
ये डीपीआई में मापते हैं, डॉट्स पर इंच। डीपीआई का फुल फॉर्म पूछे डीपीआई का, तो डॉट्स पर इंच डीपीआई का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। इसके अलावा किसी प्रिंटर की स्पीड को किसमें मापते हैं, ये भी पूछता है एग्जाम में। किसी प्रिंटर की स्पीड को किसमें मापेंगे, तो इसको पीपीएम में मापते हैं, पेज पर मिनट में। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स आज की इस क्लास में इतना ही। ये फ्रेंड्स जो क्लास है आशा करेंगे आप सबको काफ़ी अच्छी लगी होगी। जिन भी लोगों ने क्लास को अपने लाइक नहीं किया है, सब लोग फ्रेंड्स अपने क्लास को लाइक कर दें और सभी लोग अपने क्लास को शेयर भी कर रहे हैं। ओके, तो फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने लाइक और शेयर कर दीजिए। तो चलिए, मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye. जय बी एस ए, जय बी एस ए।